Dear student, we have to discuss about role of play and its importance for sustainable development. Sustainable development की हम बात कर रहे हैं, एस डी जी गोल्स की हमने बात की, उसके बाद हमने सस्टेनेबल सोसाइटी का कंसेप्ट दिया और सस्टेनेबल सोसाइटी के अंदर हमने आपको बताया कि वो तमाम लोग जो इन सेवनटीन एस डी जीज़ को जो है फॉलो करेंगे, उन Sustainable Development गोल्स के अंदर जो है जो हम बात कर रहे थे, मुख्तलिफ बातें हैं, पानी को ज़ाया नहीं करना, इन्वायरमेंट है, पोल्यूशन है, सेवनटीन उसके गोल्स हैं। अब उन गोल्स का, उस सस्टेनेबल सोसाइटी का और रोल प्ले का आपस में जो कनेक्शन है, इसके ऊपर आज हम बात करना चाहेंगे। देखिए, हमारी जो लर्निंग है, जैसे हमने पहले भी बात की है, हमारा लर्निंग प्रोसेस प्री स्कूलिंग से शुरू हो जाता है, इसी से शुरू हो जाता है। चाहे हमारे बिहेवियर डेवलपमेंट की बात हो, चाहे हमारी स्किल्स की बात हो, या हमारी कॉग्निशन की बात हो। अगर हमारा developmental process sustainable development goals के मुताबिक है और हमने बच्चों को ये बताना शुरू किया हुआ है और सेंटर के अंदर उनके समझाना शुरू किया है, उनको रोल प्ले दिया है और उनको जो है ना हर चीज़ के अंदर उसको बताया गया है कि मसलन अगर पानी को ज़ाया करना है और उसके से के नुकसानात जो हैं इसके बारे में उसको बताया गया है, तो यहाँ से उसकी लर्निंग प्रोसेस शुरू हो जाएगी। अब देखें, हमने सेंटर्स के अंदर क्या किया, उनके इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए हमने कोई ड्रामा, कोई एक्ट, कोई रोल प्ले किया। टीचर भी रोल प्ले कर सकता है, बच्चे भी रोल प्ले कर सकते हैं। अब उससे क्या हुआ कि उसकी कॉग्निशन में ना सिर्फ डेवलपमेंट हुई बल्कि उसके अंदर, उसके जहन में वो नक्श हो गया। अब देखें, जब एक चीज़ नक्श हो जाती है तो वो एक लंबे अरसे तक उसके याद रहती है, और जब वो याद रहती है तो हमारा तो ऑब्जेक्टिव ही सस्टेनेबल सोसाइटी का ये है कि हमने जो उसकी लर्निंग हुई है उसको हमने सस्टेन करवाना है। अब देखें, उसके अंदर बहुत सी चीज़ें इन्वॉल्व हो सकती हैं। अब देखें, आप घर के अंदर अपने डोमेस्टिक एनवायरनमेंट के अंदर कोई काम कर सकते हैं, किचन की सेटिंग के अंदर जो है ना कोई फूड वेस्टेज हो रहा है उसको बता सकते हैं और उसको बताने के बाद एक रोल प्ले करते हुए उसको समझा सकते हैं कि जी ये फूड जो वेस्ट हुआ है इसको हम क्या कर सकते हैं।
अगर हमारे पास पानी का वेस्ट हो रहा है तो उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, हम इसके बारे में बच्चों को बच्चों को बता सकते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजीज़ के एरिया के अंदर हम इसकी लर्निंग हो सकती है। हम कोई रीडिंग स्पेस बना सकते हैं जहाँ पे उसको कह सकते हैं कि यहाँ पे बैठकर आप अपनी रीडिंग करें। वाटर है, सैंड टेबल्स हैं, ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनसे हम उनको एक रोल प्ले करा सकते हैं और उससे जो लर्निंग होगी वो सस्टेनेबल होगी और वो सस्टेनेबल लर्निंग जो है वो एसडीजी के साथ अलाइन होगी और वो आने वाले वक्तों में हमारी सस्टेनेबल सोसाइटी का वो एक मेंबर बन जाएगा।